नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं आपके साथ वक्ता। इस वक्त की सबसे दुखद खबर आपको बता रहे हैं, Group Captain Varun Singh अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। आपको बता दें कि 8 दिसंबर को तमिलनाडु के कुन्नूर में एक हेलीकॉप्टर क्रैश का हादसा हुआ, जिसमें CDS Bipin Rawat अपने 14 साथियों के साथ सवार थे। लेकिन एक ऐसी अचानक से खबर आई कि 14 ही लोगों में से सिर्फ एक Varun Sing ही थे जो एक अपनी जान के साथ लड़ रहे थे, आखिरी सांस तक लड़ते रहे। एक उम्मीद जताई जा रही थी कि वो जल्द ही ठीक होकर लौट आएंगे, लेकिन आज ऐसी एक दुखद खबर आई कि अब वो हमारे बीच नहीं रहे हैं। Indian Air Force ने एक ट्वीट किया और ये जानकारी दी कि अब Varun Sing हमारे बीच नहीं रहे हैं। इसी पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ न्यूज़ रूम से जुड़ रहे हैं हमारे सहयोगी अरुण जी। अरुण जी, पूरी अपडेट क्या है? आज एक ऐसी दुखद खबर आई जिसने सभी को शोक में डुबो दिया है।
देखिए, Captain Varun Sing जब तक थे तब तक ये लग रहा था कि नहीं, सीडीएस रावत के एक प्रतिनिधि के तौर पर Group Captain Varun Singh अभी सामने हैं, लेकिन अब इनके जाने से ये उम्मीद भी चली गई। सबसे जो बड़ी चीज़ है कि उस हेलीकॉप्टर में 8 दिसंबर को घटना होती है, 14 लोग सवार होते हैं, 13 लोगों की दुखद शहादत हो जाती है मौका वारदात पर, घटना के स्थल पर ही, घटना स्थल पर ही। एक Group Captain Varun Singh के लिए पूरे देश में दुआ की जा रही थी कि नहीं, ईश्वर इनको बख्श दें, इन्हें अपने पास अभी न बुलाएं और एक बंदा ऐसा रहे जो उस घटना का चश्मदीद रहे। लेकिन उस दिन के बाद से स्थितियां लगातार नाजुक होती गई। वेलिंगटन अस्पताल में, सेना का अस्पताल है तमिलनाडु में, वहां पर पहले इनको भर्ती कराया गया, लेकिन वहां पर लगा कि नहीं, यहां हम वो सुविधाएं शायद नहीं दे पाएंगे, कहीं कोई कमी न बचे, तो एयरफोर्स इनको सीधे फ्लाइट से लेकर के चली जाती है बेंगलोर, वो एयरफोर्स कमांड अस्पताल में वहां इलाज चलता है। लेकिन वहां दिन प्रतिदिन इनकी परिस्थितियां बिगड़ती चली जाती हैं। वहां पर वेंटिलेटर पर इनको रखा जाता है, बावजूद दुख की बात है कि नहीं बचाया जा सका। और ये एक अपूरणीय क्षति है। इस पर किसी तरह क्या कुछ कहने से भी बहुत मन दुखी हो जाता है। आप देखिए, इस ज्यों ही एयरफोर्स ने ट्वीट किया त्यों ही पीएम मोदी इस पर ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि साहब, उनको पूरा देश याद रखेगा और उन्होंने इस देश के लिए वो सत्कर्म किए हैं शायद जिनकी अपेक्षा थी, अपने जान पर खेले, लेकिन किसी भी तरह से प्लेन को नहीं, हेलीकॉप्टर को नहीं बचा पाए। दूसरी चीज़ की खुद भी आज शहीद हो गए।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह वो ट्वीट करते हैं, कहते हैं कि उनका जाना हमारे लिए बहुत दुखद है। अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री वो ट्वीट करते हैं। बाकी तमाम और कई लोग हैं, हस्तियां, वीआईपी हस्तियां ट्वीट कर रही हैं, इसको लेकर के शोक जता रही हैं। लेकिन सबसे जो बड़ी चीज़ ये है कि पूरी की पूरी टीम इस हादसे में शहीद हो गई। ये दुखद खबर है और बहुत ही दुखद है। बोल तो रहा हूं कि चौदह लोग सवार थे, तेरह लोग शहीद हो गए थे। ये लग रहा था कि अच्छा एक बंदा है, शायद ये बच जाए, शायद इससे ए, कुछ
जी, एक मतलब एक ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि Varun Sing जी अभी जिंदा हैं, हमारे बीच हैं, तो शायद जो उस दिन वो घटना घटी है उसकी पूरी आंखों देखी का बयान वो दे सकते हैं कि उस दिन क्या ऐसा हुआ था जिसकी वजह से सीडीएस जनरल रावत के साथ साथ बाकी लोगों के साथ इतना कुछ हो गया। उस घटना के बारे में कुछ कह सकते थे, लेकिन वो उम्मीद भी आज टूटती नजर आई।
टूट गई, टूटती नजर नहीं आई, टूट गई, वो उम्मीद टूट गई। उससे भी बड़ी चीज कि चौदह परिवारों में से तेरह परिवार तो दुखी था, एक परिवार को उम्मीद थी, वो था Captain Varun Sing का परिवार। उम्मीद थी कि नहीं शायद मेरा बेटा बच जाए, शायद एक देश का सिपाही बच जाए। लेकिन आज वो उम्मीद भी टूट गई, उस परिवार की उम्मीद टूट गई और साथ ही पूरे देश की उम्मीद टूट गई। ये कहीं ना कहीं देखिए सबसे जो बड़ी चीज़ है कि अपने स्तर पर केंद्र सरकार हो, एयरफोर्स हो, हर कोई अपने स्तर पर भरपूर कोशिश की गई कि नहीं इन्हें बचा लिया जाए। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब उनका चक्र चलता है तो शायद किसी का वश नहीं चलता। वहाँ किसी की न थ्योरी काम आती है, न किसी की दवाई काम आती है, न किसी की कमाई काम आती है। तो ये चीज़ें, खैर Captain Varun Sing अब हमारे बीच नहीं रहे, उन्होंने अंतिम सांस ली, जिसकी जानकारी एयरफोर्स ने ट्वीट करके दी। और ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दें। हम Capital TV और इस Capital TV पूरे परिवार की तरफ से उनकी आत्मा की शांति के लिए दुआ करते हैं। साथ ही उनके परिवार के प्रति संवेदना है। लेकिन ये आ, सिर्फ Captain Varun Sing के परिवार की क्षति नहीं है, ये पूरे देश की क्षति है।
अरुण जी, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए। तो Captain Varun Sing आज हमारे बीच नहीं रहे हैं, बहुत ही दुखद खबर है। इसी पर और ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ युधिष्ठिर जुड़ रहे हैं। युधिष्ठिर, वरुण कैप्टन जी कहाँ से थे, क्या क्या उनके उनको वीर चक्र भी दिया गया था और भी कई चीज़ें उन्हें सम्मानित किया गया था, जानकारी थोड़ी डिटेल में बताइए।
देखिए, हमारे देश की मिट्टी में एक से एक बड़े योद्धा पैदा हुए हैं जिन्होंने हमारी ज़मीन के लिए, जिन्होंने भारत माता की के लिए हमेशा अपने हर हर चीज़ को न्यौछावर किया, उन्होंने बलिदान दे दिया। ऐसे ही Varun Sing थे, कैप्टन ग्रुप के जो थे, वो बहुत अच्छा उन्होंने प्रदर्शन किया। अभी हाल ही में उनको खुद राष्ट्रपति ने शौर्य चक्र से सम्मानित किया था। ये देवरिया के गांव के थे, रहने वाले थे। इनकी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, बयालीस साल थी। और इनका अगर फैमिली बैकग्राउंड देखें तो वो भी सेना से जुड़ा हुआ है। इनके पिता जो है कृष्ण सिंह, वो खुद रिटायर्ड जनरल रहे, कर्नल रहे, कर्नल रहे, उनके पिता जो है रिटायर्ड कर्नल रहे।
जी, सेना में
उसके अलावा इनके जो भाई हैं, छोटे भाई, वो नेवी में मुंबई में सेवा दे रहे हैं। तो इनका जो परिवार है वो कहीं ना कहीं पूरा इस सेना से जुड़ा हुआ था। दूसरी बात यह है कि कैप्टन वरुण वो योद्धा थे जो जानते थे कि दुश्मनों को कैसे पटकनी दे दी है और कम से कम एक हजार से ज्यादा फ्लाइट उड़ाने का इनको अनुभव था, क्योंकि ग्रुप कैप्टन थे, इसीलिए इनसे चीन और पाकिस्तान भी थर्राते थे। और ये जो घटना हुई, ये जो बड़ा हादसा हुआ, इसके पीछे हर किसी ने अपनी अपनी बातें रखी और कई चीजें ऐसी खुलकर सामने आई जो साफ कर रही थी कि भले ये घटना थी लेकिन ये एक साजिश के तहत जो है किया हुआ हमला था। और इसमें पूरा हाथ किसका था? उस चालबाज और दगाबाज चीन का, जो छोटे छोटे देशों को अपने कब्जे में करता जा रहा है, उनकी जमीनों को हड़पता है, उनको कर्ज देता है और कर्ज के बाद उनकी सारी जमीनों को हड़प लेता है। अब क्या हुआ, ब्रह्म चिलमा एक बहुत बड़े जो है विशेषज्ञ हैं, रक्षा विशेषज्ञ ब्रह्म चेलानी, अब उन्होंने दावा किया, एक ट्वीट किया उसके बाद और बताया कि जिस तरह से ताइवान के जनरल के साथ हुआ 2020 में, कुछ उसी तरह की समानताएं इस पूरे हादसे से जोड़ी जा रही थी। उन्होंने कहा कि ये चीन की सोची सोची समझी साजिश हो तक हो सकती हो सकती है, क्योंकि चीन साइबर अटैक करा सकता है। और खुद जनरल bipin rawat ने अप्रैल महीने में इसी साल कहा था कि चीन साइबर हमला कभी भी कर सकता है, क्योंकि वो तकनीकी में बहुत आगे है। उन्होंने ये आशंका जताई थी 2020-21 में ही अप्रैल में, 8 अप्रैल के लगभग उनका एक बयान आया था। तो इससे लगने लगा था कि कहीं ना कहीं चीन इस पर खेल खेल रहा था और अचानक से इतना बड़ा ये हादसा हुआ और ये देश ने एक अपने जाबाजों को खो दिया। तो कहीं ना कहीं हमारे देश के लोगों को ये पता है कि चीन किस तरीके से दगाबाज है, चालबाज है, और इतना ज़रूर है, अभी जांच चल रही है, सेना ने खुद कहा है थोड़ा धैर्य रखिएगा, वायुसेना ने कहा है कि कोई इस तरीके की टिप्पणी ना करे, लेकिन अब इसमें साफ चीजें आ जाएंगी कि किस तरह से चीन दगाबाजी करता है और उसने कहीं ना कहीं उसकी भूमिका है, साजिश है, कैसे उसने साइबर अटैक कराया या नहीं, यह भी जांच का विषय है। लेकिन इतना जरूर है कि आज हमारे बीच Group Captain Varun Singh भी नहीं रहे, जो एक ही बचे लास्ट में, मतलब जो है जो जिन तीन लोगों की मौत हुई उसमें एक अंतिम सांस गिन रहे थे, वो मौत और जंग के बीच लगातार बने हुए थे, लड़ाई लड़ रहे थे और आज उनका निधन हो गया।
लड़ाई लड़ रहे थे।
Capital TV की ओर से उनको भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और ईश्वर उनको श्री चरणों में जगह दे।
ऋषि, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना। तो आज बहुत दुखद खबर आई है कि Group Captain Varun Singh जी अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। उनके जाने से पूरे देश में शोक की लहर दौड़ गई है, पूरा देश गमगीन है। लेकिन पीएम मोदी ने, अमित शाह ने और भी बाकी कई लोगों ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। Capital TV के परिवार की तरफ से भी उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि। कैमरामैन भोला के साथ मैं वक्ता, Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल Capital TV उत्तर प्रदेश को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।